Hello friends, good morning to all. आज हमारा डिस्कशन का टॉपिक रहेगा फ्लाइट एडेप्टेशन इन birds, पक्षियों में उड्डयन अनुकूलन। उड्डयन अनुकूलन, अनुकूलन क्या होता है? अनुकूलन होता है एक अपने शरीर को इस प्रकार से उसमें एनाटॉमिकल और फिजियोलॉजिकल बदलाव कर लेना कि वो नए वातावरण में रहने के अनुकूल हो जाए, उसमें एडजस्ट होने के काबिल हो जाए। उन ऐसे बदलावों को अनुकूलन कहा जाता है। तो फ्लाइट एडेप्टेशन, पक्षी जो हैं उड़ने के अनुकूलित हैं, इसलिए पक्षियों के अंदर उड्डयन अनुकूलन यानी उनके शरीर की फिजियोलॉजी में और एनाटॉमी में और मॉर्फोलॉजी में इस प्रकार के परिवर्तन हो जाते हैं को वो उनको उड़ने के काबिल बनाते हैं, इसलिए इनको जो है उड्डयन अनुकूलन कहा जाता है। पक्षियों को उड़न कशेरुकी या फ्लाइंग वर्टिब्रेट्स भी कहते हैं। हक्सले ने, टी एच हक्सले ने इनको ग्लोरीफाइड रेप्टाइल्स का था, ऐसे रेप्टाइल्स जो हवा में उड़ने के लिए और अपने एंजॉय के साथ में हवा में उड़ते रहते हैं और आनंद लेते हैं। ये गर्म रक्त वाले नियततापी प्राणी होते हैं, वार्म ब्लडेड और होम्योथर्म्स एनिमल होते हैं। इनके शरीर, इनका जो शरीर है वो हल्के पंखों से, फीदर से ढका हुआ रहता है। इनमें जो पंख विन्यास पाया जाता है, एक निश्चित क्रम में पंख लगे रहते हैं, उसे टेरोलोसिस या पंख विन्यास कहा जाता है। ये जुरासिक युग में उत्पन्न हुए तथा क्रीटासियस युग के अंदर आधुनिकृत यानी मॉडर्नाइज हो गए। और पक्षियों में पाए जाने वाले अनुकूलनों को हम सामान्यतः चार भागों में बांट सकते हैं। इनके Morphological adaptations यानी आकारिकीय अनुकूलन और एनाटॉमिकल adaptations और Physiological adaptations और जनरल adaptations सामान्य अनुकूलन। तो एक एक करके इनका अध्ययन करते हैं। और सबसे पहले ये वीडियो देखें। इस वीडियो में ये दिखाया गया है कि इसमें किस प्रकार से पक्षी जो हैं वो हवा में उड़ सकते हैं, उनमें उड़ने उड़ने के लिए क्या-क्या चीज़ें पाई जाती हैं। जैसे उनके जो अग्रपाद हैं वो, वो पंखों में बदल जाते हैं और पंखों के अंतिम सिरे पर भी फीदर्स लगे रहते हैं और उसका आकार बड़ा कर देते हैं, जिससे वो उसे उड़ने में हवा को आसानी रहती है। इनकी जो गर्दन है उसके अंदर 9 से लेकर के 25 सर्वाइकल वर्टिब्री पाई जाती हैं, जिसे आराम से वो इधर उधर घुमा सकती है। थोरेक्स, थोरेसिक रीजन की जितनी भी वर्टिब्री हैं वो सारी संयुक्त हो जाती हैं और मूवेबल वर्टिब्री हैं वो संयुक्त होकर के और आकार में छोटा कर लेती हैं, संख्या में कम हो जाती हैं। ब्रेस्ट बोन जिसे, जिसे स्टर्नम कहते हैं, उसमें कील एक बड़ा भाग हो जाता है जो थोरेसिक मसल्स को चिपकने के लिए आधार प्रदान करता है। इनकी हड्डियां खोखली होती हैं, उनमें बहुत सारे एयर स्पेस पाए जाते हैं, यानी अस्थि मज्जा का अभाव होता है। एयर स्पेस होने से उसको हड्डियों को हल्कापन महसूस होता है। इनके मुख और जबड़ों और दांतों के स्थान पर जो ज़्यादा वजन वाले होते हैं चोंच पाई जाती है। एक हॉर्न चोंच पाई जाती है जो अपनी सुरक्षा करती है, दानों को खाने का काम करती है और अपनी पंखों को प्रीन करने का काम भी करती है। इनके फेफड़ों के अंदर नौ एक्स्ट्रा चैम्बर पाए जाते हैं जो इन्हें एयर सैक्स कहते हैं और उनके अंदर वायु भरी हुई रहती है। वायु जो भरी हुई रहती है, एक्स्ट्रा हवा, उसको श्वास लेने में आसानी रहती है। इनमें इनका जो विजन है, मोनोक्यूलर विजन है, वो बहुत ही तगड़ा होता है और बहुत ही तीव्रता, तीव्र दृष्टि होती है इनकी। तो इन अनुकूलनों को हम वन बाई वन थोड़ा डिटेल में अध्ययन करें। पहले लेते हैं आकारिकी या Morphological अनुकूलन। तो इनका जो शरीर का शेप है, पहला है इनका जो शरीर का शेप है वो इस प्रकार से होता है कि हवा का प्रतिरोध कम करे, जिसे नौकाकार स्ट्रीमलाइन बॉडी कहते हैं। पूरे बदन पर इनके फीदर पाए जाते हैं, जैसे इन फीदरों को कई प्रकारों में बांटा गया है, जैसे quill feathers, down feathers, filoplumes, rectrices bristles, rectal bristles. छोटी पूंछ पर लंबे रेस्ट्रिसेस पाए जाते हैं, जिससे पूंछ लंबी हो जाती है। पुच्छ दंड तो बहुत पहले ही रह जाता है, लेकिन पीछे तक उनकी पूंछ पर पंख पाए जाते हैं। मुंह में जबड़े और दांत के स्थान पर जो वजन ज़्यादा ज़्यादा वजन वाले जगह घेरते हैं, उनके गमनशील और एक चोंच, मूवेबल चोंच पाई जाती है, भी पाई जाती है, जिस पर रैम्पोथीका नामक एक कला या मेम्ब्रेन चढ़ी हुई रहती है, उससे ढकी हुई रहती है। इनमें द्विपादीय गमन होता है, बाइपीडल लोकोमोशन होता है। पिछली टांगों पर वजन सहन करने के लिए जो पिछली टांगें वो आगे की तरफ विस्थापित हो जाती हैं और पूरे शरीर को बैलेंस बीच में करके बैलेंस बनाते हैं। पूंछ इनकी छोटी होती है और स्टम्पी होती है, एकदम से ठूंठनुमा होती है। अग्रपाद पर, अग्रपाद जो हैं वो बड़े-बड़े पंखों में, विंग्स में रूपांतरित हो जाते हैं, जो उड़ने का काम करते हैं, हवा को काटने का काम करते हैं। एक दूसरा वीडियो है जिसमें ये पंख किस प्रकार से पक्षी आराम से उड़ सकते हैं हवा के अंदर। इन पंखों को वो ऊपर से नीचे की तरफ दो स्ट्रोक होते हैं इनमें, इफेक्टिव स्ट्रोक और रिकवरी स्ट्रोक। तो ये स्ट्रोक जो हैं वो पंखों के, वो पेक्टोरल गर्डल के साथ में जुड़े हुए इस प्रकार से ये मसल्स हैं जो पेक्टोरलिस मेजर और पेक्टोरलिस माइनस माइनर के नाम से जानी जाती हैं। ये पेक्टोरल गर्डल के दोनों तरफ होती हैं और ह्यूमरस से जुड़ी हुई रहती हैं। तो पंख, पक्षी जब पंखों को ऊपर से नीचे हिलाता है तो ये दोनों मसल्स ताकत प्रदान करती हैं इनको, और उस पूरी ताकत के साथ में ये इफेक्टिव स्ट्रोक ऊपर से नीचे की तरफ आता है और फिर जो स्ट्रोक है वो रिकवरी स्ट्रोक है वो ऊपर की तरफ जाता है। तो इनके जो बोन्स और जो मसल्स हैं वो इस प्रकार से इसकी मूवमेंट को कंट्रोल करने के लिए होती हैं कि ये जो ह्यूमरस है इनकी वो आगे पीछे ऊपर नीचे होती है इन दोनों मसल्स के कारण। तो इस प्रकार से इनमें मूवमेंट होता है और आराम से हवा के अंदर ये उड़ सकते हैं, क्योंकि इनका शरीर हल्का हो गया और ये पंख हैं ज़्यादा भारी हैं, ज़्यादा चौड़ी हैं, और ज़्यादा चौड़ी जो पंख होती हैं वो हवा के दबाव को काफ़ी तेज़ी से नीचे की तरफ कर सकते हैं। इस प्रकार से ये इनका इनमें उड़ने में आसानी रहती है और इतनी ऊंचाई तक ये आराम से उड़ सकते हैं, इसीलिए इनको ग्लोरीफाइड रेप्टाइल्स भी कहते हैं। दूसरे हैं anatomical adaptations. इनमें विशाल पंखों के संचालन हेतु मजबूत उड़न पेशियां पाई जाती हैं, जैसा कि हमने वीडियो में देखा अभी। स्ट्रॉन्ग फ्लाइट मसल्स पाई जाती हैं जो अंश मेखला और ह्यूमरस से दोनों से जुड़ी हुई रहती हैं। इन्हें पेक्टोरलिस मेजर और पेक्टोरलिस माइनर के नाम से जाना जाता है। हड्डियां खोखली होती हैं जिनमें वायुकोश पाए जाते हैं जो शरीर को हल्का बनाती हैं। इनमें पसलियां जो हैं वो रिब्स जो होती हैं वो द्विशाखित होती हैं, उनमें अनसिनेट प्रोसेस पाए जाते हैं। इनकी जो कशेरुकाएं हैं वो हेट्रोसेल हेट्रोसिलस प्रकार की होती हैं, यानी विषमगर्ती होती हैं। यानी उसमें जो सैडल, उनका जो सेंट्रम है वो सैडल शेप होता है आगे से, यानी घोड़े की जीन के आकार का होता है। धड़ की अस्थियां कम स्थान घेरती हैं, यानी लंबर और सैक्रम जो क्षेत्र की जो कशेरुका हैं वो संयुक्त होकर के सिन सैक्रम बनाती हैं, यानी ज़्यादातर हड्डियां फ्यूज हो जाती हैं जिससे जगह कम गिरती है। इनके जो मध्य में कील पाया जाता है, कील बड़ा होकर के एक्सटेंडेड पार्ट बनाता है और, और धड़ की जो पेशियां हैं, थोरैक्स की जो पेशियां हैं, उन पेशियों को जुड़ने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा स्पेस प्रदान करता है, वक्षीय पेशियों को जुड़ने के लिए ज़्यादा स्थान प्रदान करता है। इनमें क्लेविकल और अंतर क्लेविकल परस्पर मिलकर के फर्क्यूला बोन बनाती हैं, जो पक्षियों का कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है। इनमें मूत्राशय नहीं पाया जाता, इनमें किडनी पाई जाती है लेकिन मूत्राशय नहीं होता क्योंकि वो मूत्र को इकट्ठा नहीं करती, ये यूरिन को, यूरिन बीट के साथ में ही यूरिक एसिड को त्यागती हैं। इनमें ग्रसिका विस्तारित होकर के क्रॉप बनाती है। क्रॉप अस्थायी संचय का काम करती है भोजन को। जब भोजन ले लिया जाता है, लिया जाता है, ले लिया जाता है, लगातार भरा जाता है, तो उसमें क्रॉप में जाकर के इकट्ठा हो जाता है और उसके बाद में धीरे धीरे गिजार्ड में जाता है और गिजार्ड जो है वो पेशनी होती है इसकी, पीसने का काम करती है, भोजन को बारीक करने का काम करती है। और प्रोवेंट्रिकुलस पाचन ग्रंथियां होती हैं जिस जहां पर भोजन का पाचन होता है। हृदय में धमनियों में केवल ऑर्टिक आर्चेस पाई जाती हैं और पूंछ में प्रीन ग्रंथि और तेल ग्रंथियों को छोड़कर के त्वचा में ग्रंथियों का अभाव होता है। पसीने की ग्रंथि इनमें नहीं पाई जाती हैं, केवल तेल ग्रंथियां होती हैं और वो भी पूंछ वाले हिस्से में होती हैं। Skin devoid of glands except oil and preen glands. अग्रमस्तिष्क जो इनका सेरिबेलम है वो बड़े बड़े कार्पोरा स्ट्रेटा इसमें पाए जाते हैं और दृक्पालियां यानी ऑप्टिक लोब्स पार्श्वों में लेटरल साइड में स्थानांतरित हो जाते हैं। श्रोणि मेखला की जो तीन हड्डियां हैं, इलियम, इस्चियम, प्यूबिस, उनमें इलियम बड़ी होती है, प्यूबिस छोटी होती है और इस्चियम पीछे की ओर निर्दिष्ट यानी बैकवर्डली डायरेक्टेड हो जाती है। चारों इनमें जो अतिरिक्त भ्रूणीय झिल्लियां, ये कोरियोनिक एमनियोनिक एमनियोनिक जो एनिमल हैं, इनके अंदर चारों एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक झिल्लियां पाई जाती हैं, एमनियोन, कोरियोन, योक्सेक और एलेंटोइस। इन चारों का अपना अलग अलग कार्य होता है, भ्रूण को पोषण करने का, सुरक्षा करने का काम करते हैं, श्वसन करने का भी।
तीसरे हैं शरीर क्रियात्मक या Physiological adaptations. इनमें जैसे कि भोजन ग्रहण और पाचन की जो फास्ट जो क्रिया है वो बहुत फास्ट होती है। जैसे ही भोजन लिया उसका तुरंत फास्ट डाइजेशन होता है और डाइजेशन होने के बाद में उसको पीठ के रूप में बाहर निकाल दिया जाता है। इनमें वायवीय श्वसन के लिए स्पंजी फेफड़े पाए जाते हैं, यानी फेफड़ों के अंदर वायुकोश ज़्यादा होते हैं जिसके कारण ये स्पंजी हो जाते हैं। ये गर्म रक्त प्राणी होते हैं और अंतः तापी होते हैं, समतापी होते हैं, वार्म ब्लडेड, एंडोथर्मिक और होम्योथर्म्स, यानी इनके शरीर का टेम्परेचर अंदर चल रही मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ के कारण जो ऊर्जा उत्पन्न होती है उससे इनका टेम्परेचर मेंटेन रहता है और कांस्टेंट रहता है, नियत रहता है, इसलिए इनको नियत तापी या होम्योथर्म्स भी कहते हैं। इनमें त्रिपालित मेटानेफ्रिक किडनी पाई जाती है, यानी किडनी की तीन पालियां होती हैं, तीन लोब्स में डिवाइडेड रहती है। ये यूरिकोटेलिक प्राणी होते हैं, यानी अपने शरीर से नाइट्रोजनस जो वेस्ट प्रोडक्ट हैं उनको यूरिक अम्ल के रूप में त्यागते हैं, इसलिए इनको यूरिकोटेलिक कहते हैं। इनका जो हृदय है वो चतुष्कोष्ठी होता है, दो आलिंद होते हैं और दो निलय होते हैं, और, और दोनों ही आलिंद और निलय आपस में सेपरेटेड होते हैं, इंटरमिंगल्ड नहीं होता उनके अंदर ब्लड, अलग अलग होते हैं। इनमें द्विपरिसंचरण पाया जाता है। द्विपरिसंचरण का मतलब है कि हृदय में से एक बार निकलने, शरीर में जाने से पहले हृदय में से दो बार निकल जाता है ब्लड, उसे द्विपरिसंचरण कहते हैं। एक बार तो शरीर में से इकट्ठा होकर के फेफड़ों में जाने के लिए और एक बार शरीर में जाने के लिए। इनकी जो लाल रुधिर कणिकाएं हैं उनमें अधिकतम ज़्यादा से ज़्यादा हीमोग्लोबिन बना रहता है, ऑक्यूपाइड रहता है। इस प्रकार से इनमें स्पेस होता है कि उनमें ज़्यादा से ज़्यादा हीमोग्लोबिन भरा जा सके ताकि वो ऑक्सीजन का परिवहन ज़्यादा हो सके। ऑक्सीजन परिवहन से इनमें मेटाबॉलिक रेट ज़्यादा होती है, जिससे कि ऊर्जा का उत्पादन ज़्यादा होता है, क्योंकि उड़ने के लिए ऊर्जा की ज़्यादा आवश्यकता होती है। संवेदी अंग अति विकसित होते हैं, जैसे कि आंखों के चारों ओर स्क्लेरोटिक रिंग्स पाई जाती हैं और इनमें मोनोकुलर विजन पाया जाता है, यानी दो, दोनों आंखें बराबर से देख सकती हैं और बहुत दूर तक की दृष्टि इनमें पाई जाती है। विजन बहुत ही परफेक्ट रूप में पाई जाती है, इनके अंदर बहुत ही तीव्र पाई जाती है। इनमें एक अंडाशय होता है, दूसरा अंडाशय एट्रोफाइड हो जाता है, दूसरा अंडाशय नहीं पाया जाता, और इनमें अंडवाहिनी भी एट्रोफाइड हो जाती हैं, जिसके कारण इनमें, इनमें कम से कम वजन होता है। यानी इनका शरीर इस प्रकार से एडेप्टेड रहता है कि इनके शरीर को कम से कम वजन लेकर के उड़ना पड़े, ताकि ऑर्गन्स की कमी हो जाती है, ऑर्गन्स कम हो जाते हैं, जितना मिनिमम जरूरत है उतने ही रहते हैं इनके शरीर में। सामान्य अनुकूलन है चौथे प्रकार के जर्नल adaptations, जैसे कि टांगों के अतिरिक्त संपूर्ण शरीर पर फीदर पाए जाते हैं। इनके टांगों को छोड़ करके टांगों पर फीदर नहीं पाए जाते, टांगों पर शल्क पाए जाते हैं और बाकी संपूर्ण शरीर पर फीदर्स पाए जाते हैं। इनके नवजात शिशु या तो प्रीकोशियल होते हैं। प्रीकोशियल से मतलब है कि पैदा होते ही अंडे में से निकलते ही और अपनी आत्मनिर्भर बन जाते हैं, उन्हें प्रीकोशियल कहते हैं। या एट्रिशियल होते हैं या डिपेंड ऑन पेरेंट्स होते हैं।
अपने अंडे और बच्चों के लिए घोंसला बनाते हैं और इनमें उच्च स्तरीय पैतृक रक्षण पाया जाता है। घोंसला बनाने की जो प्रक्रिया है वो केवल पक्षियों में पाई जाती है और अपने वनस्पति से वो घोंसला बनाने की कला इनके अंदर होती है और वो इंस्टिंक्टिव बिहेवियर होता है घोंसला बनाना। और इन पेरेंटल केयर पाया जाता है, यानी उसमें या तो मेल या फीमेल दोनों ही अंडे और बच्चों की तब तक सुरक्षा करते हैं जब तक कि वो उड़ना नहीं सीख जाएं, आत्मनिर्भर न हो जाएं। इनमें पर्चिंग की प्रक्रिया और माइग्रेशन पाया जाता है। माइग्रेटरी बर्ड, माइग्रेशन बर्ड जिनमें पाया जाता है उनको माइग्रेटरी birds कहते हैं। एक स्थान से दूसरे स्थान पर चले जाते हैं ताकि कि ताकि उनमें पॉपुलेशन के कारण उनमें भोजन और ब्रीडिंग प्लेस इनका उनमें डिफरेंस किया जा सके। इनमें सॉन्ग कॉल्स के लिए संगीत वादक यंत्र यानी कि सिरिंग्स पाए जाते हैं। सिरिंग्स के कारण ये ची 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 की आवाज़ निकालते हैं। ये परों के द्वारा रंजन भी प्रदर्शित करते हैं, जैसे कि ये रंग बिरंगे पक्षी होते हैं। पक्षियों में बहुत विविध रंजन की विविधता पाई जाती है। जैसे तोता हरे रंग का होता है, कबूतर सलेटी रंग का होता है, मोर में बहुत ही सुंदर सुंदर अलग अलग प्रकार की नीले लाल हरे पंखों का एक जोरदार ब्यूटीफुल कॉम्बिनेशन होता है। तो ये परों के द्वारा रंजन प्रदर्शित करते हैं। इनमें मैथुन की क्रिया पाई जाती है, इसलिए इनमें ये भी ये जीव हैं, इनमें भी नर और मादा अलग-अलग होते हैं। इनमें नर ज़्यादा खूबसूरत होते हैं और मादाएं थोड़ी भद्दी होती हैं, अगली होती हैं। इसलिए इनमें मेल जो है वो जो कम होते हैं संख्या में और खूबसूरत होते हैं। तो इस प्रकार से ये पक्षियों के अनुकूलन के बारे में था आज के लिए। Thank you, thank you very much.